मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको मेरा हार्दिक प्रणाम। मुझे कई लोग मिले हैं, वे बार बार मुझसे एक सवाल पूछते हैं, हमने जो पाप, जो गुनाह किए हैं, क्या वे माफ हो सकते हैं? कई बार हमने अज्ञानतावश और कई बार जानबूझकर काम, क्रोध, मोह, अहंकार, ईर्ष्या, नफरत जैसे विकारों के वशीभूत होकर हमने कितने सारे पाप, कितने सारे गुनाह किए हैं। फिर क्या वे पाप, वे गुनाह माफ हो सकते हैं? एक आदमी ने मुझे बताया, मेरा चचेरा भाई विदेश गया और अपना सारा कारोबार मुझे सौंप गया, अपनी सारी धन संपत्ति वह मेरे हवाले कर गया। फिर पता नहीं क्या हुआ। भगवान का दिया हुआ मेरे पास सब कुछ है, फिर भी मैंने उसकी धन संपत्ति का हिसाब अलग नहीं रखा, मैंने उसे अपने हिसाब से मिला दिया। अब मुझे लगता है कि उसके कई रुपए मेरे पास आ गए होंगे। जब मेरा चचेरा भाई लौटा, मैंने कहा, ये तुम्हारे पैसे हैं। उसने मुझसे एक सवाल नहीं पूछा, पर मेरे दिल पर एक बोझ है। लेकिन अब मेरा चचेरा भाई इस दुनिया में नहीं है और ना ही उसकी कोई संतान है। मैं अपने दिल पर बहुत बोझ महसूस कर ले कर रहा हूँ। क्या मेरा ये पाप माफ हो सकता है? ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने मुझे ऐसी बातें बताई हैं। मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि उनका विवेक जाग रहा है। एक एक satsang का यही मकसद है, एक एक satsang की यही कोशिश होती है कि हमारा विवेक जागे। जब हमारा विवेक जागता है तब हम सजग होते हैं। कई नारियां मुझे मिली हैं, वे भी आंखों में आंसू भरकर कहती हैं, हमने बहुत पाप किए हैं, आपसे तो कुछ नहीं छिपा है, आप तो सब जानते हैं, हमें उन पापों की, उन गुनाहों की माफी चाहिए। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जब आपके मन में ये भावना जागे कि हमें अपने गुनाहों की माफी चाहिए, तो हमें किसी के सामने जाकर अपने सारे पाप स्वीकार करने चाहिए। We must confess our sins to someone, a spiritual elder, or if that be not possible, we must go and confess him to God, believing that He is close to us, believing that He hears every word that we speak to Him. किसी संत या गुरु के सामने, यदि किसी संत के सामने जाकर अपने पापों को स्वीकार करना संभव नहीं हो, तो फिर भगवान के सामने जाकर अपने पाप स्वीकारो। और स्वीकार करने के लिए जरूरी है कि जो भी पाप मैंने किए हैं उन्हें मुंह से वोकली कहना है, मैंने ये पाप किया, मुझसे ये गुनाह हुआ है, मुझे दे तू माफी, मुझे दे तू माफी। एक बार हम अपने गुनाहों को स्वीकार करते हैं, उसके लिए पश्चाताप करते हैं, तो हमारे दिल से गुनाहों का बोझ हल्का हो जाता है। पाप गुनाह जो किए मैंने, उन सभी की दे तू माफी, दे तू माफी, दे तू माफी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, गुनाहों की माफी तो हमें मिल सकती है, पर उसके लिए हमें दो बातें करनी होंगी। पहली बात, अपना गुनाह स्वीकार करें और उसके लिए पश्चाताप करें। हमने जिन लोगों को कष्ट दिया है, जिन लोगों को हमने तकलीफ पहुंचाई है, जिनका हमने नुकसान किया है, जिन्हें हमने रंज किया है, let us make amends as far as possible. उनसे जाकर हम माफी मांगें। ये है पहला कदम, जिसे सूफी संत तौबा कहते हैं। सिंध के मशहूर शायर शाह अब्दुल लतीफ़ ने कहा है, तौबा की तासीर से टल गए तूफान। तौबा में इतनी शक्ति है कि उनसे तूफान भी टल जाते हैं। पहला कदम तौबा, और दूसरा कदम जिसके बिना हमारे गुनाह माफ नहीं हो सकते, वो है पक्का इरादा, दृढ़ निश्चय करना कि मैं फिर कभी ऐसा गुनाह नहीं करूंगा, नहीं करूंगा। तौबा शब्द को अंग्रेजी भाषा में रिपेंटेंस कहते हैं, पर दोनों शब्दों का लिटरल मतलब एक ही है, turn back, make a U turn. हमें पीछे लौटना है। हम गुनाहों के रास्ते में आगे बढ़ चले हैं, अब हमें लौटना है। We must turn back to the path of righteousness.
ऐसा करना बहुत जरूरी है, परंतु जब हम लौटने लगते हैं, हम जब लौटने की कोशिश करते हैं, तब हम देखते हैं हमारी आदतें हमें गुनाह के रास्ते पर जबरदस्ती खींच कर ले जाती हैं। जन्मों जन्मों से हम अपने आदतों को अपने साथ लेकर चलते हैं। हमारी आदतें हमें पाप करने के लिए मजबूर करती हैं। उस समय हमें पता चलता है कि हमें किसी की सहायता चाहिए। We need the help of a super power, a power above and beyond our own. हमें उस परम शक्ति की सहायता चाहिए। जब हमें इसका भान होता है तब हमारे दिल से पुकार उठती है, गुनाहों से मुझे बचाओ, अपनी कृपा की बारिश बरसाओ, मुझे तुम पार लगाओ, पार लगाओ, पार लगाओ। हे प्रभु, मैं तो पार नहीं उतर सकता, मैं निर्बल हूँ। I am so weak, my will power is so feeble. जब आपकी शक्ति मेरे अंदर प्रवेश करेगी तब मैं जीवन की रणभूमि पर विकारों का सामना कर पाऊंगा और उन पर विजय पा सकूंगा। पर वह विजय आपकी होगी, मेरी नहीं। मैं निर्बल हूँ, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। मेरे प्यारे भाई और बहनों, जब हम ये दो कदम उठाते हैं तब हमारे गुनाह माफ होते हैं, हमारा जीवन नया हो जाता है, हम नए इंसान बन जाते हैं। We are as though reborn. मानो हमें नया जन्म मिलता है। भगवान श्री krishna ने गीता में कहा है, यदि कोई बड़ा दुराचारी भी अनन्य भाव से मेरा भक्त होकर मुझको भजता है तो वह साधु ही मानने योग्य है, क्योंकि वह अपने संकल्प में अडिग रहता है। श्री krishna कहते हैं, कोई कितना भी बड़ा पापी हो, दुराचारी हो, यदि वह यू टर्न लेता है, फिर पाप न करने का दृढ़ निश्चय करता है और एकाग्रचित्त से मेरा ध्यान करता है, तो वह साधु बन जाता है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, जब तक हमारे शरीर में प्राण हैं तब तक आशा है, क्योंकि अगर हम सच्चे दिल से पश्चाताप करते हैं तो भगवान हमें क्षमा कर देते हैं। हमें पश्चाताप करना है और साथ ही साथ दृढ़ निश्चय करना है कि मैं फिर कभी पाप नहीं करूंगा।
इस दृढ़ निश्चय के लिए हमें एक चीज बहुत मदद कर सकती है, वो है प्रभु के पावन नाम का जाप। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, सिखों के महान गुरु गुरु नानक देव जी ने अपनी पवित्र वाणी श्री जप साहिब में फरमाया है, मूत पलीती कप्पर होए, दे साबुन लइए ओए धोए, भरिए मत पापा के संग, ओए धोपिए नावे के रंग। जब हमारा कपड़ा मैला हो जाता है, उस पर दाग लग जाते हैं, तो हम उसे साबुन से धोते हैं, कपड़ा एक बार फिर साफ हो जाता है। ठीक इसी प्रकार हमारी मत्ती भी पाप के रंग में रंग जाती है, अब वह मत्ती भी साफ हो सकती है नाम रूपी जल से। अपनी मत्ती पर नाम का रंग लगाओ, आपके सारे पाप धुल जाएंगे, सारे दाग गुम हो जाएंगे, आप फिर से साफ हो जाएंगे, आप हंस की तरह सफेद हो जाएंगे। मेरे प्यारे भाई और बहनों, वास्तव में हम में से एक एक व्यक्ति हंस पंछी हैं। यहाँ संसार के संसर्ग में रहकर हम काले कौवे बन गए हैं। इस समय भी हम काले कौवे ही हैं, पर फिर से सफेद हो सकते हैं। हम फिर से हंस पंछी बन सकते हैं यदि हम प्रभु के पावन नाम का आधार लें, प्रभु के पावन नाम का सहारा लें, नाम की शरण लें। govind के गुण गाले ओ भोले प्राणी, मन में राम रमा ले ओ भोले प्राणी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, गुरु नानक देव जी के जीवन की एक घटना है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया है कि उन्होंने 25 वर्ष भ्रमण किया। वे एक स्थान से दूसरे स्थान जाकर लोगों को प्रभु का संदेश देते थे। एक बार भ्रमण करते करते वे एक नगर में पहुंचे। उस नगर का नाम था दयालपुर। कितना सुंदर नाम है। उन दिनों नगरों के नाम सुंदर हुआ करते थे। गुरुजी नगर में आते हैं तब एक टूटे फूटी एक टूटी फूटी झोपड़ी में उन्हें किसी के विलाप करने की आवाज सुनाई देती है। वे झोपड़ी के द्वार पर दस्तक देते हैं और अंदर जाते हैं।
झोपड़ी में वे देखते हैं एक कुष्ठ रोगी सोया हुआ था। उसके सारे शरीर में घाव थे जिनसे पस निकल रहा था। वह बेचारा तड़प रहा था और विलाप कर रहा था। तब गुरुजी ने उससे पूछा, मेरे प्रिय, तुम इतना विलाप क्यों कर रहे हो? इस पर वह बोला, स्वामी जी, एक समय मैं बड़ा धनवान था, मेरी मत मारी गई थी, मैं जीवन में अयाशी करने लगा। अयाशी में मैंने कई पाप, कई गुनाह कर डाले। आज मैं उन पापों की सजा भुगत रहा हूँ। अब मेरे पास धन दौलत भी नहीं है, मेरा शरीर भी रोग से ग्रस्त हो चुका है, मुझे कुष्ठ रोग है, मेरी देखभाल करने वाला कोई नहीं है, मुझे कोई मिलने भी नहीं आता, यहाँ कोई मुझे सांत्वना देने के लिए भी नहीं आता। जब मैं धनवान था, मेरे पास कई लोग आते थे जो स्वयं को मेरा मित्र कहते थे। अब तो कोई मेरा हाल चाल पूछने नहीं आता। मैं अकेला इस झोपड़ी में पड़ा हूँ और सहायता के लिए पुकार रहा हूँ। सारा समय विलाप करता हूँ। फिर बताइए, क्या मेरे लिए कोई आशा है? इस पर गुरु जी कहते हैं, मेरे प्रिय, एक एक के लिए आशा है। जब तक इस शरीर में प्राण है, जब तक हमारी आंखें खुली हैं, क्योंकि एक समय आता है जब हमारी ये आंखें हमेशा के लिए बंद हो जाती है। जब तक इस पिंड में प्राण है तब तक आशा है। मेरे प्रिय, तुम अपने पापों का पश्चाताप करो, प्रभु के श्री चरणों में बैठकर अपने सारे पाप स्वीकारो, अपने पापों पर पश्चाताप करो, फिर प्रभु के पावन नाम में अपना ध्यान लगाओ, प्रभु के पावन नाम का स्मरण करो। सर्व रोग का औषध नाम। सब रोग, न केवल मानसिक रोग, न केवल शारीरिक रोग, न केवल आत्मिक रोग, सभी रोगों की औषधि है नाम। इसलिए नाम जपो, नाम जपो, नाम जपो। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, गुरु नानक देव जी की आशीष से, क्योंकि आशीष के बिना इंसान क्या कर सकता है? कुछ भी नहीं। बेचारा बेबस इंसान गुरु जी के दया से, मेहर नजर से उस कुष्ठ रोगी को शक्ति मिली। उसने अपने पापों का प्रायश्चित किया।
प्रभु के पावन नाम का स्मरण किया। नाम के स्मरण से उसका शरीर पूरी तरह स्वस्थ हो गया। फिर उसे इस बात का विश्वास हो गया कि जब शरीर कुष्ठ रोग से मुक्त हो गया है तो फिर मेरी मति भी बिल्कुल साफ हो गई होगी। मेरे प्यारे भाई और बहनों, प्रभु के पावन नाम का स्मरण करने से इंसान पर जादू का असर होता है। जैसे जैसे हम ईश्वर की विभूतियों का ध्यान करते हैं, क्योंकि यह जीवन का एक अटल नियम, an inviolable law of life, जिसका हम ध्यान करते हैं, हम उसी की तरह होने लगते हैं। यदि हम ईश्वरी गुणों का ध्यान करते हैं, यदि हम ईश्वर की विभूतियों का ध्यान करते हैं, तो हम भी उन्हीं की तरह होने लगते हैं। प्रभु तो हमेशा निर्मल है, हमेशा साफ है। ब्रह्म ज्ञानी निर्मल ते निर्मला, जैसे मैल न लागे जला। वह कुष्ठ रोगी भी साफ हो गया। मेरे प्यारे भाई और बहनों, अब समय समाप्त हो रहा है, इसलिए आज बस इतना ही इस विषय पर, बाकी की चर्चा कल करेंगे। ओम शांति शांति शांति।